गाइज इंडिया का ये हजार साल पुराना मंदिर किसी आठ में अजूबे से कम नहीं है जिहां गाइज महाराष्ट औरंगाबाद से 30 किलोमेटर दूरी पर मुझूद इस मंदिर को कैलाष मंदिर के नाम से जाना जाता है जिसे राष्ट कूट वंच के राजाओं ने बेहदी नायाब तरीके से बनवाया था क्योंकि इसे बनाने के लिए पत्थरों को नहीं जोडा गया बलकि पूरी की पूरी एक चटान काट कर उसे एक मंदिर का धाचा दिया गया था जिसमें से करीबन दो लाख टन पत्थर बाहर निकाले गए थे लेकिन हैरानी की बात ही है कि आज तक इन पत्थरों का कोई अता पता नहीं है दूसरी तरफ इस मंदिर में हिंदू धर्म से जुड़ी कई मूर्तियां उकेरी गई हैं जिसमें एक तरफ महा भारत से जुड़ी मूर्तियां हैं तो वहीं दूसरी तरफ रमायन से जुड़े अदबुद साक्षे हैं Guys, कुल मिलाकर ये मंदिर किसी आर्ठ में हजूबे से कम नहीं है Guys, KGF और RRR मूवी ने साल 2022 में जितनी मिलकर कमाई की थी उतनी कमाई तो Bollywood के 50 फिल्में भी मिलकर नहीं कर पाई जियां guys, साल 2022 में Bollywood के 50 फिल्में रिलीज हुई थी और ये सभी फिल्में सिर्फ 2000 करोड का ही बिजनस कर पाई जो की KGF और RRR के टोटल कलेक्शन 2400 करोड रुपे से 400 करोड रुपे कम है यही नहीं, यहां करा इतना ज़ादा कम है कि कुरोना के टाइम पर भी जब फियेटर बन थे तब भी Bollywood ने इसे डबल कमाई की थी वहीं, अगर टोफ फिल्मों की बात करें तो इसमें से सरफ 5 फिल्में ही ऐसी थी जो की हिट हुई जिसमें से The Kashmir File, Drisham 2, Brahmaastra, Gangubai, Katiya Wadi और भूल भुलिया 2 जैसी हिट फिल्में शामिल है हलाकि इन में से भी कोई भी फिल्म ऐसी नहीं है जो की 300 करोड के आकड़े को पार कर पाई हो लेकिन फिर भी इन 5 फिल्मों ने लगबग 1000 करोड की कमाई कर ली थी जो की Bollywood की टोटल कलेक्शन का आदा हिस्सा है मतलब साफ है कि 2022 में Bollywood पर बोईकोट ट्रेंड बहुत जादा भारी पड़ा था गाईस कि आपको भी ये लगता है कि Bollywood वाले हमेशा South फिल्मों की चोरी करते हैं और South वाले नहीं नहीं फिल्में बनाते हैं तो आप गलत हैं क्योंकि South वालों ने भी कई Bollywood फिल्मों की कोपी की है और उनसे करोड़ो रुपया चापा है जिहां गाईस इसमें सबसे पहली फिल्म है संजदत की मुन्ना भाई Mbps जिसे South इंडस्ट्री ने एक नहीं बलकि दो-दो भाशाओं में कोपी किया है तमिल में जहां इसे वशूल राजा Mbps के नाम से कोपी किया गया तो वहीं तेलगू में इसे शंकर दादा Mbps के नाम से कोपी किया गया नमबर दो पर है सलमान खान की दबंग जिसे तमिल भाशा में उस्ते नाम और तेलगू भाशा में गबर सिंग के नाम से कोपी किया गया नमबर तीन पर है आमीर खान की त्री इडियेट्स जिसे तमिल भाशा में नंदन नाम से कोपी किया गया और ऐसा सिर्फ आज के समय से नहीं हो रहा बलकि 80-90 के दशक में सूपर स्टार रजनी कांत ने अमिताप की कई फिल्मों को कोपी किया था गाईज मतलब साफ है कि जो हालात आज बोलीवुड के हैं वैसे कभी हालात तो साउथ के भी थे सब समय समय की बात है वक्त अच्छा और बुरा आते रहता है इसलिए बोलीवुड के अच्छे वक्त का इंतिजार करिए और कभी-कभी एप्रीशेट भी कर लीजिए कोमेंट सेक्शन में अपनी फेवरेट मूवी लिखिए और ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए एटूब मोटिवेशनल को सबस्क्राइब करना मत भूलेगा नलते वीडियो